नमस्कार, SPN9news देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं मानसी जायसवाल। दिल्ली के जंतर-मंतर पर महिला पहलवानों का प्रदर्शन जारी है और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि महिला पहलवान पीछे हटने के मूड में इस वक्त नजर नहीं आ रहा है, क्योंकि brijbhushan sharan singh की गिरफ्तारी को लेकर के पहलवानों ने मोर्चा खोला हुआ है और साफ तौर पर कहा है कि बीजेपी जब तक brijbhushan का इस्तीफा नहीं लेती, जब तक brijbhushan को गिरफ्तार नहीं कर लिया जाता, तब तक उनका धरना खत्म नहीं होगा। तो सीधे तौर पर मोर्चा खोला जा रहा है पहलवानों की तरफ से, लेकिन brijbhushan को अभी तक जो है पूछताछ के लिए दिल्ली पुलिस ने नहीं बुलाया है। तो इस पूरे मामले पर सियासत भी लगातार गर्माती हुई नजर आ रही है। अब sakshi malik ने एक ऐसा बयान दिया है जिसको लेकर के कहा जा रहा है कि brijbhushan को घुटने टेकने ही पड़ेंगे। जी हां, हम बात कर रहे हैं sakshi malik के उस बयान की जिससे काफी चर्चाएं हो रही हैं। sakshi malik ने साफ तौर पर चुनौती देते हुए brijbhushan को कहा है कि उसको नार्को टेस्ट करवाना चाहिए। जी हां, नार्को टेस्ट करवाने की मांग कर रही है sakshi malik. पहलवान sakshi malik ने साफ तौर पर कहा कि अगर brijbhushan जो है वो निर्दोष है तो उसको नार्को टेस्ट करवा लेना चाहिए और ये साफ हो जाएगा कि वो निर्दोष है। अपना जो निर्दोष होने की बात वो कह रहे हैं वो सबूत पेश हो जाएंगे तो brijbhushan को नार्को टेस्ट करवा लेना चाहिए। अब इस पूरे मामले पर brijbhushan की तरफ से क्या कुछ प्रतिक्रिया सामने आती है ये देखने वाली बात होगी। तो सीधे तौर पर sakshi malik की तरफ से तो चुनौती दे दी गई है, लेकिन जंतर-मंतर पर महिला पहलवान जिस तरीके से अड़े हुए हैं और कहा जा रहा है उनकी तरफ से कि brijbhushan की गिरफ्तारी होनी चाहिए। दिल्ली पुलिस ने महिला पहलवानों का बयान दर्ज कर लिया है, एफआईआर brijbhushan के खिलाफ दर्ज कर ली गई है, एक पॉक्सो एक्ट के तहत भी मामला दर्ज किया गया है, लेकिन अभी तक brijbhushan को पूछताछ तक के लिए नहीं बुलाया गया है। तमाम वीडियो शेयर कर रहा है इस वक्त brijbhushan और कहीं ना कहीं अपने निर्दोष होने की बातें वो करता हुआ नजर आ रहा है। साफ तौर पर उसका कहना है कि अगर मेरे खिलाफ सबूत पेश कर दिए जाते हैं तो कहीं ना कहीं मैं फांसी लगा लूंगा, मुझे आप जूते चप्पलों से मारिएगा, ये बात वो बोलता हुआ नजर आया। तो साफ तौर पर जनता से आ, संवाद करता हुआ नजर आ रहा है और अपनी निर्दोष आ, होने का जो सबूत है वो भी कहीं ना कहीं बातें वो ऐसी करता हुआ नजर आ रहा है। बहरहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या कुछ राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए SPN9news।